आप सभी को हमारा नमस्कार कबूतर का जन्म कैसे होता है ये सभी को पता होता है चिडिया अंडा देती है पंखाने के बाद एक दिन वो आकाश में उड़ जाता है आपने बहुत से कबूतरों को उड़ते हुए देखा होगा आम तोर पर वे सभी जंगली कबूतर होते हैं लेकिन शायद आपको ये नहीं पता होगा कि कबूतरों की एक और दुनिया भी है और कुछ लोग अपनी जिंदगी को खो भी देते हैं कबूतरों को खिलाना पिलाना और उन्हें पालने पोसने का तरीका तो कमाल का होता है तारा, ताम्ब्रेल, चीनी, लकवा, तिराविन, भूरी, रोशन, हूमर इन जाती के कबूतरों का बाजिगर इस्तेमाल करता है कबूतरों की और भी नसले हैं जिनका बहुत बड़ा इतिहास है आपको ये जानकर हैरत होगा कि आज भी भारत के बहुत से शहरों में खास करके बैंगलूरू की कुछ गलियों में कबूतरों की जोनाविंट होती है जहां कबूतर कुछ लोगों के लिए शौप तो कुछ लोगों के लिए तंदा तो कुछ लोगों के लिए दुश्मनी है कबूतरों की बाकाइदा रेस होती है जिसकी शुरुवात कृष्ण जन्माश्चमी के समय पर होती है कबूतर प्यार का संकेत है कबूतर शांति का प्रतीक है लेकिन जाने अन्जाने में इन कबूतरों का रिष्टा बाजार और अंडर वर्ल्ड से भी बहुत गहराई से है अभी अभी आशाण का महीना खत्म हुआ है और ये शुब समय है कृष्ण जनमाष्टमी का मालगुडी एरिया के भायों और पहलों दोस्तों और मित्रों और प्यारे प्यारे बच्चों आप सभी का 18 साल की तही हंडी के उत्सम में स्वागत है सु स्वागतम है पिछले साल की तरह इस साल भी जीतने वाले टीव को श्रीकृष्ण की प्रदिमाद दी जाए हमारी जीत का क्रिडिट मैं किसी और को नहीं दूंगा ये हांडी तो हम ही भोड़ेंगे हो भाई सिर्फ कहने से कुछ नहीं होगा समझ गया है हांडी तक कोई पहुंच सकता है क्या क्योंकि वो जो पानी छिड़क रहे हैं वो सिर्फ पानी नहीं है अक्री शुद्ध नारियल का तेर है पहले से ही ये टीम राचे में बहुत से पुरसकाट चीट चुकी है तुद्धूर की मुद्धू टीम का शानदार प्रडर्शन देखने आप सभी आए आप सभी लोग जोरदार तालियों से स्वाकत कीजिए इन सभी का देखिए टीम के सारे गुबिना कितना बहतरी प्रड़ सकता क्यों क्योंकि वो नारियल का तेल फेक रहे हैं उसे फोड़ने के लिए कोई जिगरवाला ही चाहिए हमारी अगली टीम है बचरंगी टीम नारियल का तेल लगाया है यार पक्का है कि हाथ पैड टूड़ जाएंगे उसने गलत टाइम पे चक्कमा दिया यार भाई उसके बिना नहीं कर पाएंगे में भाईजान क्यों नहीं दिखाई दे रहे हैं और साथ ही साथ सभी खिलाड़ी भाईजान के आने का बेसभी से इतिजार करें मुझे लगता है नहीं होगा चलो चलते हैं कमान बचरंगी बॉस यह भाई हाँ वह दे तो आ गया यह भाई बॉस मुझे बॉस यह भाई यह भाई यह यह कि अब दो कि अंधा तर्स्टाइब अच्छें और रिंग्स रेडी है चल जल दे पीने को हाँ ठीक से यार मैं टैर्स में मार डेडी करके रख्या हूं तुम सोडा वडा सब कुछ ले राजो और चकना लाना मत बूल जो समझे हाँ ठीक से एक मिड़ बात में करूँ हूं हाँ बहु लिए सार टैटू बनवाना था मुझे ब्रो एडिजैन थारे पास है या मारा डिजैन दिखाऊ हूं मेरी आखों में जो देख रहे हो वही मेरे हाथों में बनाना हो ओ इस्यो है कि इमनने सु कोनी होने वाला जुमान जी को आनो पड़ेगो जुमान जी मर्त है कि क्या बात सब्सक्राइब जुमान कि आ और भी आखों में अपने हाथों में चाहत है कि आखों मेंजु दिखाई दे रहा है उसे हाथों में टैटू करवाना है के जड़ा पास आये सदू अब दिख्या बिल्कुल करेक्ट बनाया है एक दो मिनिट बाद अपनी कुल देवी को याद करके आखे खोलोगे तो अच्छा होगा बाकी बाते हम वहां करेंगे आईयो अब बाब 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 यह चेहरा तो सच में बहुत मुश्किल था वो डिफरेंट हैस्टाइल शेफ या अपने क्या कहा था आपकी आखो में जो दिखाई दे उसका हाथ पर टैटू बना दो जब आपकी आखो में मैं दिखूंगा तो मैं वही बनाऊंगा ना वेरी सिंपल टेंशन मतले ना जब तुम सुबा मेरी शकल देखोगे तब शुभ योग आएगा और अगर नहीं में भी बात करो लेकिन मेरी इस लफ फेलियर फिलинки के बारे में खुछ भी मत कहना जो दुनिया की सब से बहतरीन फिलिंग वहा कि मेरी लव्फ फेलियर फिलिंग्स है क्या बोला लव से ज्यादा लफ फेलियर फीलिंग name create है चाहो तो एक लड़की से प्यार करो या चाहो तो तुम दो लड़कियों से प्यार कर सकते हो. दोनों की नजरों से बच गए, तीसरी से भी प्यार कर सकते हो. अगर तुम हारे पास दिन में बहुत टाइम है, तो तुम चौथी लड़की से भी प्यार कर सकते हो. Very simple. जिस लड़की से तुम सच्चा प्यार करते हो, अगर वो तुम्हें छोड़ कर चली जाती है, तो उन फीलिंग्स को कहते हैं, लव फेलियर फीलिंग्स, लेकिन तुम्हें समझ में नहीं आएगा, लव से बड़ा लव फेलियर होता है, ये तो कुछ नया ही सुन रहा हूं मैं जरूर कोई खास नशा होगा इसमें, मैं भी इसको महसूस करना चाहता हूं, या करो भगवान, और यार मैं भी लव में फेल होना चाहता हूं, अवे, दुनिया लव में पास होना चाहती है, तो लव में फेल क्यों होना चाहता है, अबे तो चुपना यार, ये जुमन जी, मैं लव में फेलो जाओं ऐसा अशिरवाद देना मेरा अशिरवाद है तेरी लाइफ में भी एक सिंपल सी लव स्टोरी होगी कर दो आफेलो जाओं टॉरी लव में तरश में पडेलो जाते हैं पंट है तेरी लव से लव में तम तुम प्रम कर तो शुम मेंद्या में आवाद है तेरी लवस्त है इन दोनों में से जो भी रुकेगी उसे के साथ मेरा लव फेलियर होगा ए भगवान पता नहीं मेरी किसमत में कौन है हुए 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 अरे यह कौन है जो गोर रहा है उसका बाइफन तो नहीं अपर क्यात करूं यार सॉरी सॉरी फुरदर कि अर्व कि अर्व तक है कि अर्व कि अर्व कि कि अधिश्व अपके दादी के दिन मैंने आए दाने से एंक्स अट orthण तो छलो जाने दू आ आप बताओ देता तुम मेरे कोई रेलेटोफ हो ये मेरे दोस्त वह नाम बताने से इतना थिख रहती है तो adviser Doda तुम भी प्यार से नाम बता दो ना पूल वाली पूल वाली आटो पूल बेचते हुवे फूल वाली मेरा दिल चुरा के ले गई दादी मा आपका नाम क्या है मोहनिशा मोहनिशा नाम है तो भाई बात को बतंकर मत बना अंदर बैठे हुआ है तो यह पोस्टर में मेरी फोटो नहीं तो यह पोस्टर में लगने ही नहीं दूंगा यह पाड़ता हूं रूग्जा रूट्चा पड़ता हूं रूग्जा मेरी फोटो नहीं पर नहीं रोँगा दूमें डालता हूं तुम्हां ज़िए ना सिंगेल में लगाऊंगा चल इस तो हमारा चोटू हम लोगों को छोड़कर चला गया यार पुलिस आ गई है अब क्या होगा पक्या कल तक तो कोई और था ये कौन है भाई ये बहुत बड़ा मेंटल है नया नया पोस्तिंग होकर आया को अन design को युभाड कर छोटू फोटो फ्राइम बन कर रहा गया से कि है कि तन्वीर चोटू ह पुए हम उसे किसने महा रायाрем पतानी किसने मारा सभाट दिया उसका बीचारे का सर मार दिया उससे छोड़ेंगा नहीं उससे सर किसने मारा है पता नहीं किसने मारा सर लेकिन उसकी मौद मेरे हाथ तो लिखी है जान लेने के बाद मुझसे आके मिल सर यह दूम गैंग वाले हैं सबके सब बिल्कुल पागल है एक शेखा नाम का आदमी है वह इनके गैंग का लीडर है पाक्या छोटू गलीज जामुन सबके नाम इतने अजीब से हैं हमेशा गांजा अफीम चरस रात भर बैठ कर पिना इन सबका काम है सर हमेशा नशे में रहते हैं उनका भी एक छोटा सा कबूतर खाना है इसके अलावा दूसरे अड़ों के कबूतरों को भी चुराते हैं सर इतना ही नहीं घर पर हमारे कबूतर बैठा है कहकर उसे पकड़ अच्छा नहीं है तो इनका मैच हम क्यों देखे ए उन पर इंवेस्ट किया है ना तो अब देखो अरे थोड़ा आगे आके मारतों तो सिक्स हो जाता है बाउंडरी पकेज देदिया उसने आउट हो गया वह रिटार्ड मास्टर जी इन्वेस्टर साब कितना गया अरे जोते है कफ हमारा है कफ हमारा है और हाथ में आता है कटोरा क्या पापा पेंशन के सारे पैसे इस तरह से जाया कर रहे हो ना इसके साथ खेल रहे हो आप है आपको हराने वाली, आपके धरम पतनी है, हराओ इन्हें हराओ वो खेल कर हारते हैं, हम देखकर जीते हैं, क्यों? तुम अपने भाई के साथ नहीं खेलते क्या? ये हैं बड़े भाईया, किसी जमाने में कबूतरों के अखाड़े से इनकी भाई गिरी की शुरवात हुई थी, एमेले हो या पुलिस वाले हर जगे इनकी सेटेल्मेंट चलती है, इसलिए ये सेटेल्मेंट भाई के नाम से मशूर है, महाम देव भक्त हैं, मंगलवार, शु क्योंकि अब उनकी पत्नी भी उन्हें प्यार करती है, कलकी को इन्होंने अपने बेटी की तरह पाला है, और अब उसे भी गुंडागीरी के अखाड़े में उतार रहे हैं, हर रवीबार को सेटेल्मेंट के लिए छोटे बड़े समी लेवल के गुंडे इनके पास आते हैं क्या बै अपना बीडिये प्रोजेक्ट अपरू होने थे, उसके बाद में पूरी बस्ते में रूल इच बनाड़ा लूगा, केबल इच डालने का, क्या बै ठीक है न, अब तो खुश है न, क्या भाई आपी, सब लोग आपको सलाम करते हैं, और आप उसको सलाम कर रहे हैं, वो क्या है, कुछ दमदार शेर किसी के आगे जुकते नहीं, और वो तो मेरा अपना शेर है, जंगली शेर कितने का दाव है, एक का एक है भाई, मेरा एक पे दो है, तुम चार लोग हम एक से पंजा लडाओगे, तो हम भी चार लोग तुम एक से पंजा लडाएंगे, चलेगा क्या, एक एखात लगाई लेते हैं भाई, हाई, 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 ह भाई 10 का 20 और एक वाने दो 20 को 40 कर दे 20 का 40 और एक वाने दो 40 को 80 कर दे अभी लो भाई 40 का 80 एलो गुरू दाव आप गई है आखरी दाओ है आने दो छोटू मैं तरह मैंच में 20 को 80 को कितना होगा एक-चो साथ भाई विह एक येलो एक्चो साथ एक्चो साथ असी का एक्चो साथ जाए मचवां बदे क्या हुआ रे वो चार थे मैं अकेला था तो तू हार गया हां पर बाद में क्या हुआ फिर हम चार थे वो अकेला था तो वो हार गया नहीं तो फिर वो चीता भाई भाई गहां मिला ये शेर इस पोटल को तू तीन चांस में मारेगा तो एक रुपया दूँगा तुझे एक बार में मार के दिखा बाजार के बाउसे दूगना दूगा बेटा सही मारा क्या निशाना लगा है वहां से पांच कतम पीछे जाके मारेगा तो बाजार के भाव से एक का पांच गुना दूँगा मत कर भाई अपरी बोला था ना भाई मत कर ए ए देरा देख के नहीं खेल सकता क्या हां देख कर ही मारा था थोड़ा मिस हो गया ठेट ऐसे क्या देख रहा है हां कारी को लगता तो और किदर जाके खेलने का चेल निकल अरे दुपारा गाली खाना है क्या भाई चुपने ना यार ओ एए एए अरे आए आप यहासे जल्दी निखो जल्दी है एए ट्रेव जल्दी चल्दी, अंदर, चल्दी बठो चल्दे, चल्दी ए, गाड़ी पीछे लेजर अब उस छोटे से लड़के ने अपनी जान बचाई है आज उसका अहसान चुका कर आते है चल्द कहां रहते हैं बेटा, तुम्हारे माबाप कोन है? सर, इसका माबाप नहीं है सर नाम क्या है? राम प्रताप देख पिटा मेरी जान बचाने वाला तू विश्णू का दस्वा अवतार है एहंकारी है लेकिन अवतार पुरुश है देख ये कल्यू गया है आज से तेरा नाम होगा कल्की, क्या होगा? कल्की कल्की अब चल मेरे साथ इस कार में? हाँ कार भी अच्छा है और सर भी अच्छा है जा तू निकल मेरा बाप नहीं होता ना तो मैं भी आता तेरे साथ इस बाप अब शुआ पापी तुष्टों से वरा है जहाँ, अब सच की हार हुई अर्जुन बनकर दूशस्त रूठा, चलकर संदार तुभी पापी तुष्टों से वरा है जहाँ, अब सच की हार हुई अर्जुन बनकर दूशस्त रूठा, चलकर संदार तुभी बाजी गर को बाजी लगाना आना चाहिए कब उतर उड़ाने के लिए बाजुओं में दम होना चाहिए जमी से जब पंक मारती है तो आस्मान की हवा से बातने करती है और दो घंटे आना नहीं जोनू, दो घंटे नहीं उत्रेगी बाजी लगाने वाला बाजीगर नहीं बनता कल्दी उसे पंक के भड़़ाने की आवाज पता होनी चाहिए हवाज चलने की दिशा मालूम होनी चाहिए सूरज को देख सके ऐसी आखे होनी चाहिए खास करके कबुतर से अच्छा रिष्टा होना चाहिए उस तरह दिल देने वाली कबुतर अभी तक मिली नहीं जिस दिन वो मिली इन कबुतरों के बाजार में मैं ही बड़ा बाजीगर रहूंगा पहले क्या था अब क्या हो गया रहे तू सुनिए साब हां यह जगे मेरे नाम कर दीजिए इन दोनों पहाड़ों के लिए कैसे सरकारी लोगों से जगडा करके इस जगे को हासिल किये है मैंने जानता है न तू देख बिड़ा इस जगे को भूल जा दूसरी दिला दूंगा तिर को मेरी बात सुन यह जगे मुझे चाहिए चाहिए हाई के उपर हाथ रखता है तू हाई को हाथ लगाता है तू हाई को हाथ लगाता है ठीक है कि पूरी तैयारी के साथ आए हुआ हाई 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 हा आए तो हुआ। कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ करने पर भी इस लड़के को तूने कातिल बना ही दिया कोखार है यह अब नहीं रुकेगा तू ही निर्में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है तू ही निर्में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है तू ही निर्में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है तू ही निर्में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है रचिवरे का न श्करी अरे क्या वो वाइ?! आमनल सागो! अठो अठो, आठो.. भाइ दूए रहे? ववाइ.. वाइ अठीकोना भाइ! सर नथिंग टो वरी चार दिन के बाद स्टिचिस निकाल देंगे अगले हफ्ते चेकप ले ले आएगा सर यही कल की है यही राइट एंड है साहब यहां पे नहीं है यह पुराने इंस्पेक्टर की तरह नहीं है आपको किसी पर शक है क्या है तो बता दो एक्षिन ले लूँगा अगर शक होता तो अब तक जिंदा नहीं होता वैसे आपको यह एक्षिन मत लीजिए अगर आपको पता है तो बताईए मैं खुदी एक्षिन ले लूँगा सबी एक्जैम में कॉपी करके, फिजिकल टेस्ट में सेल करके, डिफेक्ट होने पर भी मेडिकल टेस्ट पास करवाके, यहां बैठे हुए MPMLO को भी रिश्वत दे कर लेकिन उस रिश्वत के लिए लोन लेकर SI बना हूँ, लेकिन उसकी EMI भरने की ज़रूरत मुझे बिलकु Dario Officer's के सामने इसे स्तरह की बात कभी मत करना है गलत करने वाला चाहे कोई भी हो गरम खून है जला देने का मन करता है घश्आ देने का मन करता है वो जवानों को भी जलायेगा और बुढों को भी जलायेगा चिन्टो जी अगर यह जूट भी बताए उसी को स्तेट्मेंन बन उठे तो छे फिट गिरे तो तीन फिट अब तो शरा पीना छोड़ दीजिए आप टेंशन मत लीजिए फॉर्म में बढ़ता हूं दे दीजिए मदद लीजे आप अनके क्या लगते मैं दामाद नोट नाओ फ्यूचर में सर पीना छोड़ दीजिए सर देखो बेटी मैं तु बढ़ता जाए लेकिन ब्रैंड नहीं बदलेगा बढ़ाए में जीरो हो पैसा कम हो फिर भी अपनी मंजिर्वत जरूर पा लेते हैं जीस्टी एस जीस्टी सीजीस्टी कोई भी टेक्स आने दो नाइंटी के लिए क्वाटर के लिए कुछ भी नहीं सोचेंगे हम पीना नह अलो समझ यह आपकी बात मान गये हैं बगेर पैसों के हमें जाने देंगे क्या यह कैसे हो सकता है आपकी बात भी नहीं मानेंगे बेटी पैसा देतो जल्दी घर चलना है कितना हो पांच हजार रुपए पांच हजार पापा आप इधर क्यों आए गवर्मेंट हॉस्पिट छोड़कर आपको इधर प्राइविट में आना था यह दमाज जी आ लेकर आएं अब तूहीं भर वहां नहीं दमाज जी हाथ तो मेरा यहां है समाल के घर ले चलो वह तो पैलर चेक देना चाहता था अर्कल जी उस चेक को यहां मत देना बार में देना तुम चलों मेरे नस ससूर जी अपनी पार्टी में क्या ससूर जी तुम लोग भी शरापीते हो शराबी हूं जुआ रही हूं देल का राजा भी हूं सब कुछ है अपने पास जो भी आदमी मेरे पापा जैसा मैं उसे बहुत नफरत करती हूं मुझे शादी भी नहीं करनी है क्या मैं प्यार के बात कर रहा हूं तो यह अभी से शादी के बार में बात कर रही है जाने तेंगे दे चुके हैं सिर्फ आपका ही इंतजार है जानो अरे यार इसके बार में फुल डीटेल्स कालेट करनी पड़ेंगे क्योंकि मुझे भी तो लौ फेलियोर होना है ना कि देख अगर तुझे नंबर वन का बाजिकर बनना है ना तो यहीं से शुरू करना होगा आजा नमस्ते भाई भाई यह इसी काट्टा है पिछले तीन साल से इसी का राज है यहां पर लगा थार उन्नेस घंटे उड़ा था रिकार्ड है भाई लास्ट टाइम सुभा उड कि अगा यहां वहां तुम एक कबूतर को मच चुना और तुम है कल की भाई का राइट है सॉरी भाई पैचाना नहीं था कबूतरों को चुराने के लिए बहुत लोगाते रहते हैं अपनी महभूबा यहीं पर है एक बार तो मिलना बनता ही है अरे सुन क्या यार तुमारे दिल की हल्चल तो नीचे ही है और सुन आई कल की आज के बाद यहां पे रोज आएगा ठीक है भाई करनाटक का टॉप मोस्ट फैशन डिजाइनर है और यहां देखो एक लड़की को प्रोपोस करने में डर रहा है तीन चार सालों से आप परी को सिर्फ देखी रहे हैं एक बार प्रोपोस करके तो देखिए प्रोफेशन के लिए मैं किसी भी सिचुएशन को हैंडल कर सकता हूं लेकिन जब परसनल बात आती है दर लगता है खामोश हो जाता हूं आप प्रोफेशनल ही समझाईए अगर व मेरे सारे डिजाइन्स का एम्रोइडरी वर्ट करके फैनल टच अप आप ही देती हैं वैसे ही मेरी लाइफ को भी फैनल टच अप देंगी क्या देखिए आप मुझे प्रोफेशनली बहुत सालों से जानती हैं मुझे आप से थोड़ी परसनल बात करनी थी आप कहीए सर प्रोइडरी बहुत अच्छी लगेगी शादी के आलबम में आप मेरे साथ खड़ी रहेंगी तो और भी सुंदर लगेंगी यह दिजाइन बहुत मुश्किले ऐसा बिल्कुल भी मत समझेगा घर जाकर सोच के बताईए नहीं सर मैं घर जाओंगी तो यह डिजाइन मेरे सर में घूमता रहेगा मैं यही कॉफी पीते हुए सोच कर बताऊंगी सर में आपका लापटॉप यूज़ कर रही हूं इस ओके सर यह साड़ी को यह लेस मैच हो रही है कलर मैच नहीं हो रहा है है ना जैसे यह साड़ी और लेस मैच नहीं हो रही है वैसी हमारी फैमिली स्टेटस भी मैच नहीं होगी आप दिल की बात मत सुनिये वो दोके बाज होता है आप परस्नली और प्रोफेशनली बहुत ही अच्छे हैं सर आपको कोई सूट करने वाली स्टेट कि वेंस्डे आने तक इस कॉस्ट्यूम को रेडी कीजिए नोइशूस है यह शोगदार हाई पता नहीं यह खेल मुझे रास क्यों नहीं आ रहा है मुझे यह कबूतर दे सकता है गया बदले में मैं कितना भी दे सकता हूं भाई यह मा का पला हुआ कबूतर है मा नहीं पहल सब्सक्राइब कर दोड़ाया था और दाना भी डाला था जब मा दुनिया चूड़कर गई तो सिर्प मेरी आखों में आसो नहीं इसकी आखों में भी आसो थे जब इसने उड़ना शुरू किया तो आज तक नहीं रुका इसलिए मां पोकारता हूं मैं इसे माफ करना भाई मां की जीत तो होनी ही चाहिए कौन सा कबूतर अच्छा उड़ता है यहां अपने कबूतर को अपना बना लिया तो कैसा रहेगा मां कबूतर को अड़ाने के बाद कलर चेंज कर देते हैं मां कबूतर के अलावा दूसरा कोई भी कबूतर नहीं है मैच में बचेगा सिर्फ बड़े भाईया का कबूतर कि बड़े भाई कुछ नहीं करेंगे अगर भाई ने कोई होश्यारी की तो उनको ही टपका डालेंगे मैंने मजाग में कहा था यार बाद कर से बात करूं क्या भाई पापा पापा अज तो किसी भी तरह लाव फेलियोर होना यह है पापा पापा यह क्या मेरे भगवान है यह हमारी भी है जरूरत के सारी चीजे रखने के लिए जगा देने वाला भगवान है पीने वालों से ज्यादा पिलाने वालों की पैर तोड़ने चाहिए मैं डराना चाहता था लेकिन वार्क आउट नहीं पाया तो यह क्यों आया है घुमा फिर आगे बोलू यह सिधे-सिधे बोलू सिधे इधर आया ना तो अब बोल देगो तुम पूछ रही हो इसलिए मैं बतारा हूं आय लव यह देखो तुम दुबारा पूछ रही हो इसलिए मैं कहरा हूं आय लव यह तीरी तो यह ना तुझे पार अलूगी हमार देना हर लड़की का पसंदीदा मैं भी वाइच चट पैन कर हाथ में रोज लेकर प्लैटिनम घुटनों पे बैठकर मैं भी तुम्हें प्रपूस कर सकता हूं बट यह महबबत प्यार सपने यह सब कुछ हमें नहीं मिलते हैं अगर मिलेंगे तो सिर्फ इस गरीब का प्यार मिलेगा तुम जितना प्यार मुझसे चाहती हो मैं उससे भी ज्यादा दूंगा अच्छा बताओ इस जेल में दो वक्त का खाना मिलेगा क्या क्यों क्यूंकि इस चाकु से तुम्हारा खून करके मैं जेल जाना चाहती हूं क्यों तुम मुझसे प्यार नहीं कर सकती एक बार अपने दिल की बात सुनो तो दिल की बात सुनकर मेरी माने दोका खाया मरते वक इसके बारे में सोचता है, इसलिए अकल की ही सुनना और तुझे, मेरा दिल एक्षेप्न ही करेगा और अकल तो बिल्कुल भी नहीं करेगा तो क्या तुम मुझसे प्यार नहीं करूगी? कोई चांट नहीं है मैं तुम से प्यार कर रहा हूँ, लेकिन तुम मुझसे प्यार नहीं कर रही हो परी, तो क्या मेरा लाव फेलियोर हो गया? मैं तुम को प्रपोस करते ही रहूँगा, और तुम मुझे रिजेट करते ही रहना ए निकल यहां से मैं पीता हूँ, इसलिए लाव फेलियोर हो गया, अगर पीना छोड़ दूगा तो लवर मिलेगी क्या मुझे? मैं बहाई, जब लवर छोड़ कर जाएगी तो दारू मिलेगी, लेकिन दारू छोड़ कर जाएगी तो लवर मिलेगी इसका डाउट है अरे यार, बरी कितना मास चिलाती है, अब मजा देख मिल, मिल, मिल जाना I love you जाना देखे है यार वापस लोफेलियर लोफेलियर ओकी बिटा, स्टेज पर डायलोग अच्छे से बोल ला ठीक है? इसे सबहलना अब, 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 आगया यह तुम तो यहाँ पर सारे बच्चों की मदद कर दे रही हो, इस चोटे से दिल की कुछ तो मदद कर दो ना तेरा दिमाग खराब हो गया क्या? स्कूल है और वो भी बच्चों के सामने तो यह सब कह रहा है तो कभी सुद्रे गाई नहीं मुझा फिर से डाट रही हो, इसका मतलब वापस लव फैलियोर हो गया लव फैलियोर हो गया वापस भगवान शुरू होगी इसकी नौटन की मेरा लोग मेलूगा मेरा लोग मेलूगा अंकल अंकल रो ये मत कॉस्ट्म टीचर चली गई तो क्या हुआ ट्राइंग टीचर तो और भी सुन्दर है हां अरे रोने के लिए मैं पागल लगता हूं क्या मेरा जो लव फैलियोर हुआ इसका फील सूपर बैल इस गाने को सुनने वाले सभी को आयू आरोग्य एश्वर्य प्राप्ति रस्तो आपके जीवन में खुशी का आगमन होने वाला है कौन है कलकी के माबाब सुने ये संसकार दिये आपने अपने बेटे को खुशी का आगमन कहा था यही है क्या वो जनम देना ही काफी नहीं होता है उसे अच्छे संसकार भी देने चाहिए समझा दीजे अपने बेटे को जो पूरा दिन आवारू की तरह मेरे पीछे गूमता रहता है उसे कहिए मुझे प्यार व्यार में इंट्रेस्ट नहीं है गौर से देखिए खुशी के आगमन को देखो बेटी प्रीटी जिंटा तुम कुछ प्यार व्यार कह रही थी ना आप दोनों के बीच में आने वाले हम कोन है वो जो भी है आपस में सॉल्ट कर लो और क्या ऐसी बातों में आजकल के दड़कों को हम कुछ नहीं कह सकते वावा आप जैसे लोगों के वज़े से ही ये दुनिय ऐसी हो गई है ना कभी आपका उधार हो सकता है और ना कभी आपके बेटे का क्या मेरे बेटे की शादी अच्छे से हो जाए उसके लिए कोई पूजा है अवश्य परन्तु थोड़ा खर्च ज्यादा होगा कुकर हमारा लेते हो और दाल अपनी गलाते हो पंडे जी जैसी चाहत वैसी रहत मेरा भी भला नहीं होगा मेरे बेटे का भी भला नहीं होगा लड़की देखो बेटी दोनों में से एक छोड़ा चूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ जाना रखते हैं खाना है किने वो चीडिया की मरती है मतलब तेरी पसंद क्या बता दे सुनिए सर मैं उसे कितनी बार मना कर चुकी हूं फिर भी मुझसे प्यार करो ये कैकर डेली टॉट्चर करते रहता है आज खाने में क्या बना रही हो कीमा बना रही हूं मटन मंगवाया क्या लेने ग्या हुआ हूं उसको मना कर दे वो लड़का कौन बता दे उसका इधर इच खीमा बना दूंगा इन में से कोई नहीं है कलकी हां हमारा कलकी मटन लेकर आने वो ठीक है प्यारी खूबसूरत परी की तरह हो पहली बार आई हो अंदर आओ कीमा खा कर जाना तब तक कलकी भी आ जाएगा उसे पसंद है इसलिए कीमा बना रही हूं क्या अंटी आप भी मैं आपको उसे समझाने की बात का रही हूं और आप उल्टा मुझको ही समझा रहे हो परी ने तेरा नंबर लिया यार किसलिए यार तुमने मजे समझ क्या रखा है विकारी की तरह मेरे पीछे क्यों पड़े हो तो तुम्हें को शरम नहीं है क्या तुम अपने अपको सामझते क्या हो तुम्हारा ही शो सुन रही थी मैं अरे यार यह तो रिकॉर्डड़ है हम सौरी यार कल तो ने साधी दितना फॉल लगाने के लिए वो मैं करनी पाई लेकिन हमेशा करूंगी क्या गई वो अबे क्या हो रहा है वो मा कभूता नहीं दिख रही है यहां पे कोई रगभी खिलता है क्या वो क्या होता है कि कि अ ऑड़ स्भाँ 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 क्या वट कॉ कि आह लद ल MAY अगया हुआ प्लिज्धो प्लिग उल सुछ 사ONA हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है लगुआ है लग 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 दूसरों के लिए सिर्प जीतने वाला कभूतर है, लेकिन मेरे लिए ये मेरी माँ की तरह है. ये माँ है, तुझे आनात कभी नहीं बनाएगी. ये राजवन्ष का कभूतर है, आसानी से कोई इसका दिल नहीं जीत पाता, आप जैसे नेक दिल वालों का साथी बन सकता है, इसे ट्रेडिंग अच्छी मिले तो जबर्दस उड़ता है. मैं इसका दिल जीतूंगा. अरे वही लड़की, मुझे क्यों फोन कर रही है, देखता हूँ, बोलिये मेडम, कुछ नहीं वो, वो मैं सोच रही थी कि, अगर हम कल कॉफी डे में मिल सकते हैं तो, कॉफी डे में, और मैं, कॉफी डे तो क्या, तुम बुलाओगे तो मैं टी डे पर भी आ जाओंगा, कल ताउन हाओल की कॉफी टे में मिल थे यह यह परी मिलते ही, उस परी का भी फोन अगया, आज से तेरा नाम भी परी है, मुझे बूर्णि मैं, वट वोड़ यू लाक्तो है मैं? यू वोण मैंट मैंट बनुगर्ट? वो लोग क्या पी रहे हैं? मैं, कैपिचिनो और मोका कैपिचिनो, कैपिचिनो हे, पर्सोन मेरे शोव में एक गुंडा अपनी लव स्टोरी बता रहा था गुंडे का भी लव स्टोरी, क्या है वो? तलवार बंदुग से नहीं डरने माला है वो लेकिन उसकी लवर की इंगलिश से डरका शहर छोड़कर कहीं भाग गया है परी, तुम भी यही वाला आइडिया क्यों नहीं फॉलो करती हो? आइडिया तो अच्छा है लेकिन मुझे इंगलिश थोड़ी ना आती है उसे आती है क्या? कोई चांस नहीं है वही गया गुजरा लड़का है ऐसा है तो तुम जो बात करूँ कि वही पक्की इंगलिश होगी पॉइंट तो है ठीक है वैसे तुने कभी वेस्टन कपड़े पहने नहीं यार मैने कभी नहीं पहने ऐसे कपड़े अब पहनना पड़ेगा कुछी देर में यहां कोई और आने वाला है उसके समय तुम ना यू टॉक ज्यादा इंगलिश ओके ओके मैं यह इस तरह के कपड़े पहने कर क्यों आई है अब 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 लुक सुपब पक्का हंड्र देज गुद मौरिंग सर नाइस तुस्यूई सर वार्वड्या मिलेगा कापेचिनो, होट चॉकलेट, कोल्ड चॉकलेट, ग्रीन आईस्क्रम स्पेशल मोका मोचो अब तेरी बोलती बंदकर एसी में गर्मी लग रही है ना, एक गिला चास देदे चास? क्या चास? सॉरी वे डोंट हैब सर इन्होंने क्या ओर्डर किया है क्या पचिनो मेरा फेवरेट है, सेम टूसेम क्या सर, एड लिटिल शुगर, शकर थोड़ी ज्यादा क्या है हालो, वेरेवर आई गो, यू फॉलो, वाई? आई? हच डॉग फुलबाई, मुझे यहां बुलाने का मकसद क्या है? यूनो मिनिंग फुलबाई? हम, वोमन केरिंग फ्लावर इन टोकरी, शी काल फुलबाई इन अमेरिका, शी काल फ्लावर वुमन यस, यस I go to Jog Falls, there only I learn Jig Jog and Falls You know, you know go there No, you don't like water I like water Actually One minute Hello sir, we are calling for loan What's that, child? No sir, loan I'll come here Sir, sir, you don't need to come No, no, no You don't need to come Yes, sir Yes, sir Yes Vary, मैं भी इंगलिश सीखना चाहता हूं Rama will teach English अगर मेरी क्लास में किसी का फोन बजा तो वो क्लास से बाहर जाएगा क्या चाहते हो तुम? आसानी से इंगलिश सीखना चाहता हूं अच्छी बात है क्लास में आओ चलिए A A E I O U A E I ABCD तो पता है ABD पता है यह क्या यार A I O U तुम सही डंग से सीखना है मुझा सीखना नहीं है सर्फ बात करनी है क्या मतलब हैपी बर्डे बास आज भाई का बर्डे है तुम लोग मेरे चेले नहीं हो बलकि मेरे दोस्त हो यह सब आज तुमारे लिए लाया हूं भाई आप हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हैं लेकिन हम आपके लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं न वाई अरे टेंशन मत ले तू समाज में हमको यह लोग फाल्तू गैंक आएके बुलाते हैं पर देखना यह समाज हमें खुद सलाम करेगा इस समाज में बड़ा बनने के लिए जो लोग हमसे ज्यादा बड़े हैं न उन्हें उपर पहुंचाना पड़ेगा वरना कुछ नहीं होने वाला उस बड़े भाई को टपका दें तो भाई यह तो नशे में है मजाक नहीं कर रहा हूं सच कह रहा हूं जान भी जाये तो कोई गम नहीं उस बड़े भाईया को तो टपकाएंगे अपन क्लान के मुताबिक अगर बड़े भाई को टपका दें तो भाई गाय तो सिक्का चलेगा पक्या यह सच कह रहा है जल्दी उस बड़े भाईया का बड़े आने वाला है उसके बड़े के दिन ही उससे उपार पहुंचा देंगे यह अच्छा लग रहा है मा यहां कॉफी की दुकान का है कॉफी की दुकान नहीं कॉफी शॉप है जीटी मॉल में थर्ड फ्लोर पर हाई-फाई कॉफी शॉप है बहुत मस्त है बेस्ट कॉफी अफे कॉफी क्या सिस्टम है यार गुरू कार तो बहुत मस्त लग रही है अफे कॉफी कॉल दूट अरे यार उसका पीछा करना अरे कर रहा हुना ब्रो कल शाम को मेरी काली मिल जाएगे ना कॉल डूट एक मिनिट अफे कॉफी कहां पर है पता है क्या आपको तुम्हे मालूम है क्या सॉरी नो आइडिया सर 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 बोलो सुना, यह दूसरी सोना है यहां afe coffee कहा है पता है क्या मुझे coffee बगर है नहीं चाहिए नाराज क्यो होती हो सुना वह afe coffee नहीं है हाइ फाय काफे है यही ओपर थर्ड फ्लोर पर क्या तुम कल की से मिलने आई हो लगता है तोनों गेम खेल रहे हो कोई बात नहीं फागल फ्रेमी हो लेकिन कल की सब की तरह नहीं है जब से मेरे पती की जान बचाई है तब से हमारा बेटा है तो फिर उसके माबब वो असल में रिटार्ड स्कूल टीचर है बेटे की बिजनिस के खातेर अपनी जाइदाग को गिरवी रख दिया बेटे ने धोका दिया और वो सड़क पर आ गए कल की आनात है वो सब मिलकर एक परिवार बने इस दुनिया को देखो यहां हर और धोका फरेब लालची पैसों के पीछे भागने वाले लोग है और इनी लोगों में रहने वाला सब की भलाई चाहने वाला मेरा कल की है वो एक तरह का जलती होई आप में एक लोहा है तुमें एक लोहार बनो बेटा जैसे चाहो उसे मोड पाऊगी अच्छे लड़के तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन उसके जैसा लड़का मिलना बहुत मुश्क पर सब्सक्राइब डिया पिल्टा है यह एडियोड पार्क दखार ओके सार अधिया एफे काफे में चलते हैं वैसे वह एफे काफे नहीं है हाइफाइ काफे हमारे इंग्लिश में हम ऐसी बात करते हैं आप अधिया лушай मेरी स्टायल मेरी स्टायिल में मात करना वेलकम सर् Thank you sir, thank you so much अबे, किसी कहे रहे, लड़की कहे अ, जोग, हाँ यू लुग अवसम तोड़े Oh, thank you Sir, your order please I'm regular here Uh, bring me one Thalaiwa snacks Uh, for you? Oh, today Guru Day, Thursday Sai Baba, uh, fasting Get me one Rasayan क्या बोल रहा है, कुछ सब बनी आया मुझे Then, what else? How was the day? Hey, पूछाँ से, बड़ा स्टाइल में Then what else? How was the day? Uh, these days like this Uh, nice Oh, train It is very nice, no? Huh? I go my home, always train go Uh, I am practice like you are practice Yeah, yeah Actually, I am, you know What this? This is Sai Baba का प्रसाद Hey Bhagawan, English कि इज़त तुमी बचाओ Yeah You know I am very sparing Hmm Half cutely clear Uh, Andhari train stopping here You like Uh, you know Uh, again train Uh, big people All big people And again train Uh, like it Uh, like it Uh, like it Uh, like it You keep second Yeah, yeah I keep second You keep second I like purple I beat you I beat you Uh, I beat you Uh, thank you Huh? You know Hey Bhagawan And uh I'm going here You both talk What? You both don't come to English He's saying something And you're saying something And you're saying something You're saying something Please stop it You're talking wrong English You're saying Get out of my bill Nonsense This man Old Old Why laughing? Uh, you I don't like laughing I don't like crying Uh, because Please stop Uh I know you don't know English Huh In just two days Your 26th English I'm going to get I'm going to get Gold class High from the cinema High from the Gandhi class High from the Gandhi class High from the Gallatin High from Julie Good Amazing You look this Too Well Algerian Doing của Nur Mädom Love Barbie John comfortable हुड़ा सा प्यार ही काफी है, यह तो मैं देता ही रऊँगा, लेकिन तुम भी दोगी नप मैं प्यार करता ही रहूँगा, तुम नहीं कर ओगी, मतलब मेरा love failure हो गया, love failure हो गया Love failure, और इनी लोगों में रहने वाला सब की भलाई चाहने वाला मेरा कल की है मा आपके मुताबिक मैंने हमेशा अपने दिमाग की ही बात सुनी मा लेकिन आज मैं उससे प्यार करने लगी हूं मा सिर्फ एक बार क्या मैं अपने दिल की बात सुन सकती हूं वहाँ परी का इस परी से जरूर कुछ ना कुछ तो कनेक्षन है मैं तुम से बात करना चाहती हूं तो बात करो फोन पे नहीं परस्नली मिलकर कल मिल सकते हो क्या कल तो बड़े भाईया का बद्ध है मंदिर में क्या मैं भी आ सकती हूं अच्छ तुम आओ कि या मैंडम एक मेंट उतरोगी क्या कि इस सड़क का काम चल रहा है कि बाएं ओर कि लगता है इंगलिश में कुछ तो लिखा हुआ है कि मैं सुभा तो इसी रोड से गया था ना तब तो रोड अच्छा ही था हुआ कि सुनो मैं आज उसे अपने दिल की बात कह दूंगी लेकिन तुम भी उसे कहो कि यह भी तो मेरे साथ है ठीक है दोस्तों को फून करके देखता हूं कल की हाँ कि मैंने बहुत सोच कर देखा मेरे पसंद के लड़के तुम नहीं हो लेकिन मेरा दिल मेरे दिमाग की बात मान ही नहीं रहा आज मैं समझ गई कि प्यार क्या होता है अगर तुम मेरे लिए बदल सकते हो तो मैं भी तुम्हारे लिए बदलूंगी सुनों आज मैं इससे बता दो क्या तुम्हारा जादू मुझ पर चल गया काल की आई लाफ यो काल की अब ही तुमने मुझसे आई लव यू कहा जुबान हमेशा एक जैसी होनी चाहिए वह कल तुम कुछ दिल और दिमाग की बात करेंगी अगर आगे चलगे तुम बदल जाओगी तो मैं तुमसे प्यार कैसे करूंगा मतलब तुम कहना क्या चाहते हो तुम हमेशा मुझे फॉलो करते रहोगे और मैं तुम्हें गालिया देते रहूंगी क्या यही तुम्हारे लिए प्यार है मेरे बारे में जानती क्या हो तुम मुझे किस दिन कहां कैसे किस वर्क क्या होगा मुझे मिन अच्छा है तेरा खुन बहुत नमकीन है अच्छे से जान ले खुन में सिर्फ नमकीन नहीं मरदान के भी बहुत ज्यादा ही है अब ही और कौन कौन बचा एक एक करके सामने आऊ गुरू बड़े भाई को टपकाना दा मगर तू आ गया बद्दे की दावद के लिए बहुत सारा मतन चाहिए था काट कर ले जाओंगा आओ कमिनो आओ है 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 अब अब बार जगे पर डाला हाथ की अटी में जब और तस लगा है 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 ठोड़ दे चोड़ दे दल्वार उढाने दे देखतें क्या करता है है हरे ताकत ही नहीं बच्चियोंगी आथ में है कि अगर मुझे जिन्दा चाहती हो तो इस हत्यार के साथ बांधो बांधो यह देखो यहां पर शादी हो रही है उसके आपने बांध रही है कि अगर शादी राजी विद्वा रही है अगर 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 आजारे शिफ दिखाएं वोहाया हाद हेट हाद हाद हा हेट जग थिट बट अखले हाद प्यख नप हुई हुई حुई रट बट हुई हुई कल्की तुम जाओ तुम जाओ यहांसे सुनलो सिर्फ नौ लोग हो और नौ मिनिट है तुम्हारे पास तुम जाओ चली जाओ यहांसे मैंने ही जाओंगी जाओ काना जाओ मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगी अधियार डीला हो गया कसके बांदू झा झा नौ ट्रुंढ यहार इंकुद्टरी कि जाओ हुए यह पुछ चली शाओलकी एंस तुम्हार चाओा हो जाओश्ण व ज没有 चुम्हुपू. आ़ए पर जो आप अगे आपया कि अगया कि अगया पर कि यह कलके कि मौत से डरने की जरूत नहीं है कि बच गया तो देखा जाये तो आज मैंने तेरा कर्जा उतार दिया है पुरंदर को तो भाई ने उड़ा दिया अब भाई को भी उड़ाना पड़ेगा लगदा भाई आगए ए तुझे दिखता नहीं है क्या वह इंसपेक्टर है राम जी हत्यार देन इस हत्यार को पकड़ने में को जादा ही मजाएगा राम जी इस च इन पे गांजा काभी केस डाल सकते हैं इसमें तुम लोगों की फिंगर प्रिंट्स भी है इतनी टेक्निकल डीटेल्स मुझे नहीं चाहिए यार आधा अधूरा सिकर किसमें मुर्डर किया है तुने किया है तुने किया है क्या है तुने क्या है क्या है तुने क्या है क्या है मैं नए किया अब पकड़ना यार YouTube ले निया थे कॉंछ पकड़ना भी नहीं आता है तुझे ड्सेट्ली कॉन से साउट की फिल्म देखिये सिंगम श men अब फंक यार कारां इंगा क्षके पकड़णी इंहाले अना इधर लिज़नी अानो इनिगर समझ के अई किसी भी फिल्म का क्लाइमेक्स क्या होता है बाई गिरी मत कर सब कुछ छोड़ दे यही कहते है ना यह सारी चीजे देखके उप गया हूं यार कुछ नया करना राम जी जब मैं हाया था तो मैंने आपसे कुछ कहा था ना है सर पिछवाड़े पर दाखने का कुछ बात कर रहे हैं है कि बैड़ जाओ तुम लोग पैठ नहीं पा रहे हैं लेकिन क्यों नहीं चोड़ोंगा भाई उस इंस्पेक्टर की तो वाट लगा दूंगा अरे नहीं यार छोड़ देते हैं यह सब कुछ चोड़ देते हैं भाई आपको नाम कही पर भी नहीं लिया भाई तुम लो या नहीं लो पर वो सीधा मेरे पास ही आएगा यह सही नहीं है वार्निंग भी मिल चुकी है कुछ सालों के लिए तुम अपने अपने गाउं जाओ मैं अपने गाउं जाता हूं सुना हमें बहकाने वाला यही है हर मुश्किल का सामना करके इसे हमने बचाया अब जब इसे ही हमारी परवाह नहीं है तो इसकी परवाह करने की हमें क्या जरूरत है है देख आरे हो आरो इसे है है अट त्यरी तो है चल चाल चल कर रहे हुआ चल चल कर रहे हुए चल चल कर रहे हुए है हेट इसे रोक कियो नहीं रहा है यह दारू बिल्कुल निट पिरा रहां हर बार मैं प्रपोज कर रहा था और वो मना कर रहे लेकिन इस बार उसने खुद प्रपोरु किया यख और मैंने मना कर दिया और तो और ईसी आज से उसके काल पर थपड भी मारा है मतलब अब वो तुमसे सच्छा प्यार करती है अब मैं उससे कभी नहीं मिलूंगा वो कहीं भी रहे, बस खुश रहे ए, लव फेलियर फीलिंग पाने के लिए तुम उस लड़की को तंग कर रहे थे उसका नशा चागया तुम पे अब वो कहीं भी रहे, खुश रहे उसकी भलाई चाहते हो तुम ये है असली प्यार जो तुमें हो चुका है शेर है बहते पानी का किनारा कहा उड़ते पंची का ठिकाना कहा मानो ना मानो अब तुम दोनों को सच्चा प्यार हो चुका है क्या हुआ खालो क्यों तेरी नजर तेज है या मेरी नजर तेज है यही सोच रहाना तू हाँ अभी तेरा हाथ ठीक नहीं हुआ गया गल की एक और हफता ठीक हो जाएगा पता नहीं हाथ जाम हो गया है जल्दी से हतियार उठाना चाहता हूँ ओ लोमडी को शेर की जिनता होती है और शेर को हाँ इस बार मैं इस मुकाबले में कबूतर उड़ा सकता हूँ कल के जैसे मेरे घर के देवदाय ना कबूत्रों का मुकाबला भी वैसा ही है ये खेल आज कल का नहीं है विटा ये कई पीडियों से चला रहा है कई साल पहले यानि राजाओं के जमाने में संदेश को पहुंचाने के लिए कबूतर का इस्तेमाल होता था अभी होता ये था से कई राजाओं को हार का मुँ देखना पड़ा अब उस वक्त के राजाओं ने कौन सा कबूतर बिना रुके ज्यादा देव तक आकाश पर उड़ सकता है ये जानने के लिए कबूत्रों की रेश शुरू कर डाले उधरी से शोगदार का जनम हुआ आगे चलकर यही खेल बहुत से राजघरानों का इज़ट का सवाल बन गया वो इज़ट नफरत में बदल कर फुन खराबे का नया खेल बन गया बहुत जमाने गुजरते गए गुजरते गए और एक खेल में बहुत से बदलाव करके कबूत्रों की रेस आज भी होती है बिटा ये सिर्फ हमारे देश में होती है, दुनिया के अलग अलग देशों में भी इन कबूत्रों की रेज होती है, हम, इसके पिछे इतना बड़ा इतिहास से मुझे पता नहीं था, इतने दिन मैं सिर्फ शोक्तार बनना चाहता था, लेकिन आज के बाद नंबर वन शोक्तार बनूगा मैं, तुम कि क्यूट हो, तुम कितने क्यूट हो, और वरी आगई है, मैंने दिया तो नहीं खाया, लेकिन आप खा रही है, ये तीन दिनों से दाना नहीं चुग रही है, ऐसा कलकी ने कहा, अब देखो तुम्हारे हाथों से खा रही है, माची, अब उस दिन मैं आपके पास आकर कलकी मैं कहा कि कल की आपका बेटा और मैं आपकी बहू हूँ इस बात को मैं अब सच करना चाहती हूँ लेकिन आप उसे देखिये ना मुझे देख कर भी अन्देखा कर देता है वो परी को परी पसंद आ गई है तुम्हें क्यों पसंद नहीं आ रही है मुझे फेल होने में मिलने वाली खुशी पास होने में नहीं मिलती है कच्रे का कूड़ा ही मेरा पालना था अंत में एक दिन कच्रे की कूड़े में मेरा अंत हो सकता है मुझे कब कहां किस मोड पर क्या हो भाई, मैंन स्पॉंसर आप ही है फोन किया था, मैंने सब कुल बता दिया ए, उन्जा कितने गंटे उड़ सकता है भाई, ये साथ से आठ गंटे तक उड़ता है अच्छा, और किस-किस को उड़ाया था भाई, बुक्की, लारा, सिल्वर, तीनो रेड़ी हैं भाई महा जिसे आशिरवाद देगी, उसी को उड़ाना चाहूँगा भाई इस बार कौन से नए खिलाड़ी आने वाले हैं हमपा शिक्रा बहुत साउंड कर रहा है भाई ये कोडी पंजा, छोड़ा प्रकाश इतने खास नहीं है भाई इस बार जीतने का चांस अपना ही है भाई चांस तो है दूसरों के लिए, लेकिन जीतना हम लोग कोई है ठीक है भाई कबूतर प्रतियोगिता के नियम सुन लीजिए उड़ने वाले पंजी को गिरकी होना चाहिए मतलब उसे पल्टी जरूर मारना चाहिए अगर कोई पंजी पल्टी नहीं मारता है तो उसे प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाएगा कबूतर उड़ाते समय कोई दूसरा पंजी उसके साथ नहीं होना चाहिए अगर उसके साथ कोई उड़ने लगा तो उसे रद्द कर दिया जाएगा मैदान के चारों तरफ किसी भी तरह की साड़ियां, जंडे या पोस्टर्स लगाना मना है पंची को उड़ाने के बाद हर घंटे में उसका वाजीगर अपने पंची को रेफरी को दिखाएगा अगर मौसम खराब होता है और प्रतियोगिता उस दिन के लिए रद्द की जाती है तो मुकाबला अगले दिन होगा अगर उड़ने वाला पंची प्रतियोगिता के बाउंडरी वाल को छोड़ कर दूसरे किसी जिगे पर बैठता है तो उस पंची को भी रिजेक्ट कर दिया जाएगा पंची उतरते समय अगर अंधेरा होगा तो कबूतर के लिए लाइट का इंतजाम किया जाएगा पंची आएगा शिखरा आसमान में ना सिर्फ कबूतर पर शिखरा भी उड़ता है एरपोर्ट के रनवे पर कबूतरों को अवोइड करने के लिए शिखरा नाम के परिंदे को लाकर छोड़ दिया सभी उड़ने वाले पंचियों को पालते हैं पर मैंने इन पंचियों को मारने वाला शिखरा को अपना लिया यह क्या जानता है कबूतर का गोश्ट है मैं चिकन खाऊंगा और तू कबूतर का गोश्ट खाएगा खाले जान बना टाइन चेक्टर लीजिए शिकरा पंची 11 घंटे और 22 मिनट पोड़ कर वो सारे पंचीयों से आगे क्या यार सोचा था पूरी रात पुड़ोगे लेकिन कोई बात नहीं जीतेगा तुई ए पानी प्लारेज को ओडर कीवी सारी लाइट्स कैंसल कर दे ट्रे रागे लेक्टरा थााएट्स की लाँ पानी नहीं जीए टुड़ जित से वोड़ोगे लेवीज्वेण्वाल Allison बाई, चार घंटा हो या भाई भाई, अभी अभी उलुरा है भाई बाई, बाई, याई, बाई, अभी उलुरा है पिंजरे में घुटन महसूस हो रही होगी जा कबूतर का गोष्ट खा जा एश कर भाई शिकारी पक्षी अभी आए अभी क्वाश अगा Muh?! है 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 कि निदर है पर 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 आप कि अप कि अप कि अप कि अप कि वो शेरखान से शिखरापंची का जरूर कोई तो रिष्टा है कार में पिंजरा खाली क्यों हैं भाई भाई मा कबुतर को शिकरा ने कल मार दिया क्या मा कबुतर को हाँ भाई उसके बतले कोई दूसरा कबुतर उड़ रहा है क्या है इस कबुतर को तुम उड़ाओ कल्की हाँ मैं उड़ाओंग आपके रहते हुए मैं कैसे भाई आपके चाहत है इच्छा भी है आप सच में उड़ा सकते हैं दोनों मिलके कोशिच करते हैं हाँ हमारे भाई की तरप से देजा शौकदार बुकी नाम के कबुतर को अब इस सुबे के साड़े छे बजे उड़ा रहा है आप सभी लोग ताली बजाकर उस कबुतर का होसला बढ़ाईए पासे वाल पीजे बड़े भीया अरे तुई जीतेगा मसता ना ये कितने गंटे उड़ा ये पंची क्यारा गंटे साथ मिनट से उड़ रही है मतलब जीत तो अपनी वी ना आठवे राउंड बे लीडिंग वाला शिखरा पंची शिखरा पंची से पंदर मिनट कम उड़ा है भाई जल जाने दे पंची को क्या मालूम मालूम होता तो 20 मिनट एक्स्ट्रा उड़ता ना तेजा टीम से मापंची के बदले में दूसरे पंची को उड़ाए जाने वाला है कल के आया क्या कालो नहीं आया भाई वो खुद उड़ा रहा है ना मापंची के बदले में आने वाला कबूतर इस साल का आखरी इस पर्दी है सब त्यारी तो हो गई है ना कलकी की गाड़ी है भाई देखा भाई आपने कलकी हमारे अड़े पे नहीं आता है वागर पूरे शहर में घुमता रहता है अंची जब उड़ना सीख जाता है ना उसे गोसला कहां याद आता है क्या कर रहा है मंदिर में कंद नहीं लेके आने का याद नहीं है क्या क्यों हो तेजा टाइम पूछने आया गया जी हां बड़े भईया आप तो जानते हैं कि मा कबुतर को वो शिखरा कर इसलिए दूसरे कबुतर को उड़ाने के लिए टाइम पूछने आया हो भाई ये कलकी पंची उड़ा सकता है इसा विश्वास है के तिरको जी हां बड़े भईया ये पंची उसे बहुत मिल जुल चुकी है वो ज़रूर उड़ाएगा सब लोग सूच रहे कि भईया बड़े गुश्ये में कलकी पंची उड़ा रहा है लेकिन मुझे एक बार भी नहीं बताया उसने क्यों नहीं बताया मैं अच्छी तरह जानता हूँ उसे पंची उड़ाना बहुत पसंद है अगर मैं मना कर दूँगा तो औप भया की बात के खिलाफ कहीं न चला जाओ ऐसा हूँ अइसा ड़ा लग रहा हूँ से सब लोग कलकी को मेरी पेटे जासा ही कह दे हैं कि मेरी भी कोई ऑलाद नहीं है वह मेरे बेटे जासा नहीं है कलकी मेरा सद्गहा बेटा है उसे जीत नहीं होगा उसकी शोगदार बनने के चपुरी होगी और आज शोगदार बनेगा वो हाँ अब कहां वो मैं आपके पैर पगड़ के जीब भर के रोना चाहता हूं लेकिन आपको ये एक्टिंग लग सकती है भाई तेरी जगे सिर्फ यहां पर है वहां पर नहीं है अरी इसमें तेरी भी लाइफ है और मेरी भी लाइफ है तुम उड़ोगी तो ही मैं उड़ूंगा तुम मरोगी तो मैं भी मरूंगा जय बजरंग बले है शिक्राया क्या हो अरे उड़ रहा है भाई ओपर दुश्मन उड़ रहा है तु संभाल के खेल कब उतर का बिर्यानी खिलाता हूं प्रिए्टिता जेख मुझा झाल भाई भाई मैं यदी एक खांद एक पांदा कर दो Hue एभ बापर वहाएल जस्त मेस यह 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 वाएल कि अपुटर ने शिक्रा को चकमा दिया यह क्या हुआ भाई जो होना था वह हुआ शेकरा मर गया भाई शेकरा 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 भाई भाई युआ वाई भाई भाई बाउड बन दिया भाई भैपर बेट बन दिया है एक नंबर था बाई ऐसा केम जिन्दिकी में नहीं देखा था कॉंग्रेट्स इतने सालों के इतिहास में कबूतर शिखर को मारना यही पहली बार है तुमने पहली बार बाजी लगाई है ना अच्छी प्लानिंग किये तुमने नंबर वान शोगदार बन गए हो तुम खुद में दम नहीं तो कबूतर को ब्लेड बानते हो शिखरा को धोखा दिया तुमने कबूतर के पैर में ब्लेड बानता किसने किया यह सब कुछ क्या चल रहा है इदर मुझे दोखा दिया कबूतर के पैर में ब्लेड बानते हो मुझे मामू समझा है क्या किसने किया सब कबूतर के पैरों में रिंग बानते हैं मैंने ब्लेड बान दिया वैसे भी मैंने दूसरों के कबूतरों को नहीं मारा न मैंने तो मारा है शिकरा को कौन है रे तू साम को खिलाने वाले को सपेरा बोलते हैं बंदर नचाने वाले को मादारी बोलते हैं और लोगों को जादू दिखाने वाले को जादू कर कहते हैं लेकिन सामने खड़े दुश्मन की चाती चीरने वाले को खेर का बच्चा कहते हैं भया, पुलिस आ गई आज पुलिस की वज़े से बच गया तो नहीं तो काट के कुट्टों को खिला देता मेरी वासुन, यहां पे लफडा नहीं चाहिए हमारे पास पुलिस की पॉमिशन भी नहीं है कबूतर को उतार दे मेरी जान को तुने बचा लिया परी इस खुशी के लिए हमें कुछ तो करना होगा चलो, लेट्स हैव दे पार्टी अरे यार धीरे धीरे से आजाओ आजाओ डाजेंगे चोर कैसा है वेरी गूड क्या यार तु तो फुल कबूतर बास बन गया है और इस खेल का मार्केट भी बहुत बड़ा है तो ये लव फेलियर क्यों सक्सेस भी होने देना जुमान जी कब उतर पिंजरे में रहने से बहता रहे उसे ऊड़ते रहना चाहिए उपर आज कल मिलने वालों से बहता है रहे अच्छे से पालने वालों के साथ रहना चाहिए दे देना भाई जो लिया वो वापस ने दिया सिर्फ कहनी सुनाता है तुराना संब मिला कर एक साथ दे दूँगा दे देना यार पैसे नहीं दूँगा यार आप यहां क्या कर रहे हो मैं शराभियों का खुन तो नहीं लेते हैं मतलब वो जो मेरा दोस्त है ना उसने पी करके एक्सिडेंट कर दिया सो पीने वालों को पीने वाला का मैश करता है ना वो हाँ तो चलिया होस्पिटल चलते है वो होस्पिटल जाना था कहीं वो अब चलें क्या क्या दून रहे हो मारने के लिए आउजार ढून रहा हूँ तो मैं तो नो रुख जाओ कि ये क्रिकेट बैट ढून रहा है खेले कि अरे सुनो मेडम आपके लिए पार्सल लेके आया हूँ दुबरा मेरा पीछा मत करना पापा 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 क्या हुआ आपको अंकल जी कैसे हो ये क्या नर्स को बलाया है आपने ये आचारिय कॉलेज ऑफ नर्सिंग से है प्रैक्टिकल के लिए आई है इससे ही सीख जाएंगी और पापा की तब्बेट पी ठीक होगी ये क्यों मैं था ना मैं सेवा करता है इनकी ये वील चैर यही लेकर आई है ये थोड़ा प्यों कोशली पड़ता बेटी मुझे बाहर जाना है क्यों पापा वो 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 इसलिए कि इस हालत में आप भार के से जा सकते हो रूखिये में आती हूँ वो क्या है यए वो वो ये कर दियो वोदिए ये कर दो दूद आती हो ये कर दोंगई मैं किसी के काम ना सका, मेरी जिन्दगी वेस्ट है, मेरी पत्नी भी मुझे छोड़के चली गई, मैं किसी के काम ना सका, पापा, ठीक तो हो ना पापा, अकेले में बड़बडा क्यों रहे हो? आप काफे दिनों से बाहर नहीं गए हों, तो मैं शाराब आपको घर पर ही लाकर दूँ, पापा, आप क्यों रो रहे हो, पैरों में दर्द हो रहा है क्या? दर्द, जिसम नहीं है बैटी, दिल में है, पापा, जब तुम चोटी बच्ची थी, तुम्हारे छोटे छोटे पैरों में चम चम करती पायल में नहीं पहना सका, सुंदर से चेरी पर काजल नहीं लगाया, बाल नहीं बनाया, भूल नहीं लगाया, तेरा हाथ पकड़कर मैं कभी स्कूल नहीं ले गया, पापा, ये सब बातें अभी क्यों पापा, बेटी, मुझे देखकर तुम्हें कभी घिन नहीं आई मुझसे, तुम्हें कभी ऐसा तो नहीं लगा कि मैं तुम्हें छोड़ के चला जाओ, पापा, जब हमें दुख होता है, तो हम भगवान की पूजा करना छोड़ देतें क्या, यहां देखे, आप तो मेरे लिए भग आप आये ना, अब कैसा लग रहा है सर, डर्द दूर हो गया बेटा, अब अच्छा लग रहा है, सर, साप नेवले की तरह थे, दारू चकने की तरह कैसे बन गया, शराब की बात किस लिए बेटा, तुम दोनों बैठकर बात करते रहो, मैं कॉफी लेकर आता, पापा, इसका फॉल्स वर्क खुड़ा ज्यादा रहेगा, जल्दी हो जाएगा ना, ओके, वैसे मैंने आपको प्रपोस किया था, पर मैं आपकी लाइफस्टैल को सूट नहीं करूँ, ऐसा कहकर आपने मुझे रिजेक्ट कर दिया, देखिए, बॉर्डर पर इस कलर को मैच कर मैं अपने दिल की बात मानता थो, मुझे बहुत लड़किया मिल जाती, लेकिन मैंने हमेशा आपने दिमाग की बात मानी, वो आपके अलावा मुझे और किसी को दिखाई नहीं रहा, तो जल्दी बताइए, मतलब जल्दी दे दिजेगा, ठीक है, मैं चलता हूँ, अरे, आ पापा, ये लीजे, एई, क्यो है, ये छोटू, मेरे पापा को बेरहमी से मारा, तुम्हारे उस दोस्त कल की ने, उसका क्या बिगाड़ा था मेरे पापाने, मेरे पापा कितने भोले है, और इतने अच्छे इंसान के साथ ये किया, वो राक्षस है या इंसान, उसका कभी भलानी होगा, सर्वनाश होगा उसका, बोल लिया, अब मेरी भी सुनो, दूद अगर उबल कर गिर जाये तो उसे अशुब माना जाता है, लेकिन उसी दूद को हम भगवान शिप पर भी चढ़ाते है, और वो अशुब होता है, कलकी भी वैसा ही है, वो खुद को धुका द बाइस साल ना, पिछले बाइस सालों में तुम्हारे पापा को तुम्हारी परेशानी तकलीफें कुछ समझ नहीं आई, लेकिन अब समझ में आने लगे परी, तुम्हें यह सोचना होगा, तुम्हारी तकलीफों को दूर करने के लिए कलकी के पास सिर्फ यही रास्ता पर शराब फिकर बधावास पड़े रहने वाले तुम्हारे पापा तुम्हारे लिए अच्छे हैं, लेकिन उनका पैर तोड़कर उनकी जिन्दगी सुधारने वाला मेरा दोस्त कलकी बुरा हो गया, दो दिन में तुम्हारे घर में एक बार नर्स जरूर आती है, उस नर् एक गलकी गुंडागिरी का बाजार अभीमन्यू के चक्रिव्यू की तरह होता है, आजानी से बाहर नहीं निकल सकते इससे, मैं तो छोड़ दूँगा, वो मुझे नहीं छोड़ेगा कभूत्रों की खादिर इनसानों को मारा, सबके मन में डर पैदा किया, मनी को मारा, शौकत अली को खत्म करने के बाद ये धंदाई छोड़ देना चाहता था, लेकिन सिर्फ तेरे लिए टॉप गैंग पर मैंने गोली चलाई, और अब शिकरा, ऐसे ही चलता ही जाएगा सब कुछ छोड़ देंगे हम सैनिक चाहे तो जान छोड़ सकता है, लेकिन युद्ध नहीं छोड़ सकता जिचा कह रहा है तो है, क्या आपने आपको कश्मीर बॉर्डर का सैनिक समझ रहा है तू, चुप चाप अपने फार्म हाउस की देख भाल करेगा तू, समझ ले, वो किसी लड़की के पीछे पीछे घूम रहा था ना तू, उसी लड़की के साथ तेरी शादी करवा दूग माजी के मंदिर जाकर प्रसाद लेकर आऊंगा मैं, तुम उस लड़की को आने को बोलो, ठीक है, बोलती हो, सुन, तेरे लिए खुश ख़बरी है, क्या है माजी, तुम मेरे घर की बहु बन कर आने वाली हो, प्रसादो ख़बरी है, तुम मेरे ख़बरी हो, सुन, फूर्ण आपल, आज शुबहे हो, सुबहे हो, कुछ भी मतबॉल, टबी बहुख, कुछ भी मतवल, बहुत, इसे हो और बहुत, इसे हो इसमारे आवा है, जरुए उफ़ए, और जरुख, जरुख, छालुए तुम, वड़े भाई की मौद हो गई कल की, क्या बोल रहा है या? कर दोग के बोल रहा है या? कर दो उयाँ कि अहा है? कहा बोल को बोल की इए वाई पाई बोल हार याई श्रजओुरिपू भुछ बीदाSt transmitter झ्रेमानी झारो कि झारो झारो थे गो किसे सूरेमो ज्पलुण d देखो ना, तुम्हारे भाई हम सब को जोड़कर चले गए कल के तुम काँ चले गए तुम काँ चले गए तुम्हारे लिए यह अच्छा नहीं है कुंदे की पंदी हमेशो मिर्भा होती है तुम चाओ चली जाओ मैं जोड़ती हूँ चाओ यहां से चाओ चली जाओ जाओ अनकल जूस मैं जूस भी नहीं पीता जी लीजे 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 आप भी लीजे आपको लीजे लीजे ना बेटा लड़की बहुत सुन्तर है यह मेरी बेटी है पारी पारी जातर सिर्फ नाम से ही नहीं सहन शीलता में भी कली की तरह है आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए सर आपके घर की कली को अपने घर में फूल बना कर रखूंगा धन्यवाद धन्यवाद पापा यह सब क्या है य एक मिनिट थारा बेटी पारी जी सिर्फ एक पर अपनी मा की बात मान कर दिमाग की बात सुनिये लाइफ खुबसूरत हो जाएगी यह सब यहां क्यों आएं बापा तेरी शादी के बात करने है हो लड़का तुमसे बहुत प्यार करता है नहीं बेटी आप क्या बोल रहे हैं बापा सिफ उसके प्यार करने से क्या होता है तेरे पसंद का लड़का तुझे मिलेगा तो बेटी, देख बेटी पारी, कल की तलवार का गुलाम है बेटी, तलवार कब तक साथ देखी, किसको पता, लेकिन जान लेने वाले की जान जाती, मेरी बास सुन न, ये लड़का पड़ा लिखा है, बहुत समझदार भी है, इसस इतने सालों में करजदार बन कर था, लेकिन इस जिंदगी में पहली बार मुझे दान करने का सौभागे मिल रहा है बेटी, वो भी कन्या दान, इस चुप घड़ी से मुझे दूर मत करना बेटी, मैं तेरी पैर बढ़ा हूँ, पापा, ये अब क्या कर रहे हैं बापा, मेर अब कर रहे हैं, का मेरीड लाइफ, थुम्हारा डिसेज़न फाइनल है, हुम्हुम्हुम्हुम्हु नॉन वेज होगा तो आओंगा, वेज होगा तो नहीं याओंगा, हाँ, परी, पत्थर दिल इनसान के पास तुम मत रहना, हाँ, हाँ, हालो, अचा हुआ आप्स राम प शोड़ए था मुझे उनकी सेवा करना चाहिए था आप उनकी सेवा नहीं कर सकते हो उनका मरना भेतर हैं även ज्यादा नाटक मत करो अगर वह होते तो क्यों से अर्ट्रूर करते ह्ने की सेवा सर लैकिन व्यकुनी करने के लिफानेे बहुतं है भगवान सब झाल झाल भाई इने इधर क्यों बलाया भाई दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त उस बड़े भाईया ने मेरी इज़त कछरे में मिला दी थी ये लोग उसे मिट्टी में मिला आए भाई कल की बचना नहीं चाहिए अलेकुमसलाम मेरे करवाए गए शूट आउट में बड़े भीया मिस हो गये थे लेकिन तुमने उन्हें मार दिया अब नेक्स टार्गेट है कल की अब तक हम शेखा की बात सुनते थे लेकिन अब शिक्रा आया है इसकी क्या जरूरत है अगर हम दूसरों की बातें सुनेंगे न तो बाजार में बच्चे बन कर रह जाएंगे कल की को अगर शिक्रा ने खत्मी किया तो शिक्रा काई बजार रह जाएगा तो फिर बाजार को अपना बनाना हो तो कलकी को हम मारेंगे कलकी को शिekkरा खतम करेगा और सिखरा को हाम नमस्ते भाई बैठ जाओ अचा भाई परी को देखा तुने नहीं भाई हर जगे ढूंडलिया है भाई लेकिन कही नहीं मिली वो नहीं मिलेगी मुझे पता हैं नहीं मिलेगी, उस परी को छोड़ देने से, ये परी भी छोड़ के चली गई, अपने ही हाथों से, मम्मी पापा को अलवीदा कर दिया, बड़े भाईया मुझे छोड़ कर चले गए, मैं गाना दू यार, मेरा कोई नहीं है इस दुनिया में, कोई नहीं है, म में जिन्दा रहना होगा, हारी डालू यार, मैं जानता हूँ तुने मुझे मारने के लिए खाने पे बुलाया है, इस बर मा की यात्रा का खाना जरूर खाना, मिसमत करना, मिसमत करना यार, हारे यार, तुने दुश्मन से हाथ मिलाया है, मैं जानता हूँ, तो मुझे याँ बुला कर मारने वाला है, ये भी मैं जानता बड़े भाईया को किसने मारा खाना बड़ अच्छा बनाया ना बुछ और चाहिए तो बोलिये का क्यों भाई बियर कि वच ऊख्धान का hm तो मासी टा बुच से बुपश यार ऑुच ड्वर, इस सभिक है क्या हुь झालना! झालना! इस प्रेफ़ झाल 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 कर दो... यह जब पितलों को अपड़ कर दो डना प्रेंग जुझ करें डना झाला खुड़ है प्रहा है प्रहा है है बदे अखने नह दो पrontांगो। बड़े लीफटी टार प्सलों अाल बड़ली लीफटी लीफटी व Policy झाल अड़ अड़िशों से लीफटीll प्सुल झाल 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 छोड़ दे छोड़ दे परे को छोड़ दे अरे मैंने कुछ नहीं किया छोड़ दे झाल य। कि यह उपर वाले उपर वाले बचा ले बचा ले अजया अरे शिक्रा को क्यों मार दिया वो कलकी अभी भी जिन्दा मैं देखकर आ रहा हूँ अभी जयार अब कैसा है वो उसकी सांसे चल रही है वो अभी भी जिन्दा है वहीं प्यपड़ा है अरे इसको क्यों मार दिया यार जो होना था वो हो गया शिकरा तो गया अब कलकी को भी खतम कर देंगे कि अब कि अब कि अब कर देखने वालों के पास रहने से ज्यादा जो ख्याल रखते हैं उनके पास रहना चाहिए मैं समझाने मतलब मैंने उसे सताने के लिए प्यार किया था लेकिन रियल लाइफ में उससे प्यार करने वाला एक ही एरो है यह क्या कह रहा है वो एक फैशन डिजाइनर है वो उससे बहुत प्यार करता है क्या आप किसी का वेट कर रही हैं? आप, वो एक बहुत ही खास इंसान है, अब तक नहीं आया, इसलिए बेचैन हो रहा हूँ, मोरत का टाइम निकला जा रहा है, वो कौन है मैं जान सित्ती हूँ? अच्छली उसी की वज़ए से आप मुझे मिली हैं, वो आपका दोस्त है, दुश्मन मुझे नहीं पता, लेकिन उसने मुझे उसके बारे में आपको बताने से मना किया है, मैं तो आपको पानी के लिए तडप रहा था, तभी आपका दिल जीतने का तरीका उसने मुझे बताय बताया कि दिल से बड़ा दिमाग होता है और मैंने आपको हासिल कर लिया आप रो क्यों रहे हैं आपने शाय कई सारे लड़के देखे होंगे जो अपने प्यार के लिए सिग्रेट शराब सब छोड़ देते हैं लेकिन अपने प्यार को कुरपान करने वाला लड़का देखा है अगर मैं उससे शादी कर लोगी तो जी तू नाम के लड़के का दिल दुखने वाला है इस बात का मुझे बहुत अफसोस होगा लेकिन मैंने आपसे शादी कर ली तो पूरी जिन्देगी अपने प्यार को धोका दिया है यही सोचकर पश्चा ताप करती रहूंगी उसे नहीं होगा आप उनसे शादी करने के बाद मुझे याद मत कीजिएगा अगर आपकी याद आई तो मैं मायूस हो जाऊँगा ऐसा भी मत सोचिएगा क्योंकि अगर आप खुशी से रहेंगी तो मैं भी खुश रहूंगा अब जाईए परी परी आपने कलके को कहीं देखा क्या नहीं के का मैड़ा आपने के अधन मैं क्या परी बाद मैं जय के आपकी ओकी त माया व. भ Осके बार, तो मैं अभर बारümüz ज्युक्त परी, तुम यहां पर क्या कर रही हो, तुम्हारी शादी? वो सब छोड़ो, कल के कहा है बताओ पर जाने के तयारे कर ले, इसी वक्त, मैं इस पल का इंतजार कब से कर रहा था? पार, पार, पार! एक, दो, तीन, चौथा बुलिट तेरे लिए बचा के रखा था, लेकिन तुने डिपार्टमेंट का एक बुलिट बचा दिया, रेस्ट इन पीस, अरे, फैमिली ड्रामा या, पहले इसके रिपोर्ट बनाओ, हायर ओफिसर से मैं बात कर लोंगा, बाद में देखते ही ने, कल्की, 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 कल्की येक अच्छा लणका था या, मरना नहीं चाहिए था उसे, कल्की, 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 कल्की आगे खोलो, कल्की देखो मैं आगे, कल्की, कल्की आगे खोलो, कल्की तुमने एक बार भी मेरे बारे में नहीं सुचा, एक बार भी मेरे मारे में नहीं सुपचा करकी करके मैं केसे जीओंगी तुम्हारे बगे केसे जीओंगी पहरी ॲिचे करगी करगी देखो तुम्हारी परी आई है करगी परी फिर कभी भी मुझे चोड़कर मचाना तेरे बिना जी नहीं सकता युम्हारी जेखो इस है कर दो एंग कर दो Спасибо